नमस्कार आईए इस वीडियो में संख्याओं के बारे में थोड़ा और जाने संख्याओं को अंकों में लिखना अंक लिखने की विधी संख्याओं से संबंदित कुछ अलग विशय संख्याओं के कुछ और विशय और तत्वों का अवलोकन करें NCRT द्वारा निर्धारित किये गए शिक्षन के विशयों में दी गई शिक्षा के बारे में हमें पता है पहले बच्चे क्रमिक संख्याओं गिनना सीख चुके हैं वे गायन विधी और टेलम का उप्योग करके गिनती सीख चुके हैं अब उन्हें संख्याओं को लिखना सीखना है पहली कक्षा में 9 तक, 1 से 9 तक उन्हें लिखना है इसके अलावा दूसरी कक्षा में उन्हें दोहरे अंकों की संख्याओं का परिचे देना होगा और 99 तक लिखना होगा इसके बाद एक और संकल्पना जो हमें उन्हें ठीक से पढ़ानी है इसे हम मौखिक संख्यात्मक नाम संबंधन कहते हैं जैसा हम जानते हैं यानि संख्यात्मक नाम और संख्याओं के बीच के संबंधों के बारे में व्याख्या करना याने कि जब हम कोई संख्या मौखिक रूप से बताते हैं मानिए साथ तो हम इसे कैसे लिखते हैं जिस संख्या को हमने सुना है साथ और जिसे हम बोलते हैं उसे हम कैसे लिखें इस विधी को मौखिक संख्यात्मक संबंदन कहा जाता है जैसा हमने देखा है इसे आगे पढ़ाएंगे अब संख्या साथ जब हम इसे कहते हैं और जब हम इसे लिखते हैं ये बताना सार है जब हम कहते हैं साथ हमारे मन में अंग साथ आता है किन्तु इस संख्या के पीछे मातरा है अगर मैं किसी को पाँच चौकलेट देती हूँ आपके हाथ में कितनी चौकलेट है? ऐसा अगर मैं पूछूँ तो बच्चा कहेगा पाँच बच्चा पाँच कहेगा अब पाँच संख्या यहां सार है लेकिन हमारे मन में ही हम पाच चॉकलेट की कलपना कर पाते हैं यदि इस संख्या की छवी अच्छी तरह समझ में आए तो बच्चे के लिए गणित सीखना बहुत ही सरल हो जाता है इसलिए इसे मात्रा संख्यात्मक संबंधन या संख्यात्मक मात्रा संबंधन कहते हैं यानि संख्या और मात्रा के बीच रहने वाला संबंध और मात्रा के अनुसार संख्या का गणन बच्चे को ये संकल्पना अच्छी तरह समझनी होगी आईए देखे क्या विधी इस्तिमाल कर सकते हैं गिनिती, मौखिक गिनिती जैसे एक, दो, तीन और आदी इसे हम सीधी गिनिती कहते हैं इसी प्रकार बच्चों को उल्टी गिनिती भी आनी चाहिए अगर हम एक से नौ लेते हैं आठ, साथ और आदी और आखिर में शून्य ये समझाने में आसान हो जाता है हम इसे आगे सीखेंगे एक और उधारण अब यहां कुछ किताबे हैं मुझे पाच्वी किताब दे उस अलमारी से वहां रखी अलमारी से हम उन्हें पाच्वी किताब लाने को कहेंगे मतलब पाच एक तो तीन चार पाच्वी इन्हें अंग्रेजी में ओर्डिनल नंबर्स कहते हैं पहली कक्षा तीसरी कक्षा ऐसे पहली तीसरी इन्हें हम ओर्डिनल नंबर्स कहते हैं हमें उन्हें ये भी सिखाना होगा अगर मैं बीस्वी कहूं उन्हें मुझे बीसवी वस्तू देनी चाहिए इसका भी अभ्याज जुरूरी है यहां हमारे पास वर्क काउंटर है हमने इनका उप्योग मौखिक गिंती करते समय पहले ही किया है उसी प्रकार हम इनका प्रयोग यहां भी करेंगे इसी तरह हमारे पास पीले क्यूब्स है बेस दस खनके हमारे पास बहुत सारे टीलम है अंक एक से नौ तक के लिए ये पीले क्यूब्स हम इस्तमाल करेंगे हमारे पास है संख्या माला संख्या माला का उप्योग करके हम एक से सो तक गिन सकते हैं पहली और दूसरी कक्षा के बच्चों के लिए हम शिक्षन और अभ्यास के लिए हम संख्या माला और क्लिप्स का उप्योग करेंगे मौखिक संख्यात्मक नाम मतलब संख्या मौखिक रूप से कहना एक से शुरू कर किसी भी संख्या तक एक से बीज भी हो सकते हैं जहां तक बच्चों में रुची दिखे वहां तक आप बढ़ा सकते हैं क्योंकि उनकी रुची कायम रखनी है याद करना जूरुरी बन जाता है और इसी लिए उन्हें इसी तरह करते रहना है लेकिन जब हम लेखन सीखते हैं हम उन्हें सिर्फ एक से नौ तक लिखना सीखाएंगे आगे चल कर जब वे स्थानिक मान सीखेंगे तब जाके हम उन्हें दो अंकों की संख्या सीखाएंगे इसलिए इस वीडियो में हम एक से नौ तक की संख्याएं लिखना सिखेंगे. आईए देखें. आरम में हम केवल नौ तक सिखाएंगे. अब एक जब हम एक लिखते हैं, इसे इस तरह नहीं लिखना है. काफी बच्चे इस तरह लिखते हैं, पर क्रिप्या ऐसा ना करने को कहें. क्योंकि अगर वे इस तरह से लिखेंगे, तो ये साथ लगेगा. इसी लिए हमें ये गल्ती नहीं चाहिए. अधिकांश लोग दो इस तरह लिखते हैं, गुलाकार के साथ, पर ये थोड़ा मुश्किल है, कठिन है. अगर ये थोड़ा और बढ़ाएं, तो ये तीन लगेगा, इसी लिए हमें इस तरह लिखना है. और इस तरह से लिखना तालना है. उन्हें ये पहचानना आसान होना चाहिए, जब कोई और लिखता है. तीन ठीक है, अब चार, किताबों में चार इस तरह लिखते हैं. छपाई में ये ऐसा होता है, पर उन्हें इस तरह लिखने को ना कहें. उन्हें चार इस तरह लिखने को कहें. क्योंकि जब बच्चे लिखते हैं, वो शायद नौ की तरह लगे इसलिए ये सही है, ऐसे लिखना नहीं चाहिए उनको ये समझना होगा कि ये संख्या चार है जब कोई और लिखता है बस इतना ही कोई लोग साथ के बीज में निर्देशक लगाते हैं, इस तरह से ये ज़रूरी नहीं, एक सरल साथ काफी है उन्हें ऐसा बनाने के लिए प्रोचाहित न करे अब आठ की और बढ़ते हैं, लोग विभिन्न तरीकों से आठ लिखते हैं ताके वो आठ लगे, पर आठ इस तरह से लिखना होगा यहाँ कुछ खास है, बाया और दाया मस्तिशक बाये और दाये मस्तिशक को सक्रिय करने के लिए याने कुछ ऐसी गतिविधियां जिनमें मस्तिशक के दोनों हिस्सों का उप्योग हो संतुलन नाले हे तू, आठ के बड़े रूप से इन्हें लिखना जुरूरी है ऐसा हमें लगता है अब तक हमने देखा है, एक से नौ कैसे लिखते हैं अब एक, एक कहने पर बच्चे को इस लिखे हुए एक की कलपना करनी होगी ये संख्या जब हम दो कहें, उन्हें इसकी कलपना करनी होगी और जब हम तीन कहें, उसे ये देखना होगा इसे हम मौखिक संख्यात्मक संबंधन कहते हैं याने की, बच्चों को पता होना चाहिए मौखिक नाम और लिखे हुए अक्षर का संबंध क्या है इसका अभ्यास हम कैसे करें? आईए देखें। इसका अभ्यास संख्याओं को बार-बार लिख कर और फिर आने वाले चर्णों में बच्चे इसे निरुपनात्मक और अमूर चर्णों में उन्हें नियमित अभ्यास से सीखेंगे। आजकल विद्यालेव में अंको का पाठ और उनकी लिखाई का अभ्यास प्रचलित है। इसी के साथ आईए टियलम का उप्योग करके कुछ शिक्षन की विधी देखें। हमारे पास कुछ वर्क काउंटर है। कितने सारे वर्क काउंटर है। आईए हम गिनते हैं। ये एक मात्रा है। हमें इस मात्रा से सम्मंदित संख्या या अंक का पता लगाना है। आईए देखते हैं। हम ये कैसे करेंगे गिनती से। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, हमारे पास आठ वर्क काउंटर है, इस समुव में यहां आठ वर्क काउंटर है, हमें संख्या आठ लिखकर वर्क काउंटर को यहां पर दर्शाना है, इस विधी को मात्रा संख्यात्मग संबंधन या संख्या मात्रा संबंधन कहा जाता है, यह इसी संकलपना को दूसरे टेलम से सीख सकते हैं, हम बच्चों को पास बुला कर उन्हें वस्तुएं देके पूछे कि इसमें कितनी वस्तुएं हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, इन्हें गिनके हम जानते हैं कि साथ है, अब उन्हें वही संख्या लिखनी हैं, उन्हें ये आना चाहिए बोड़ पर लिखने को कहें, अब ये वस्तुएं संख्या साथ दर्शाती हैं, यहां साथ है, सिर्फ मौखिक नहीं, पर लिखित रूप में भी बच्चों को लिखना आना चाहिए, इसी तरह अगली गति विधी के लिए बच्चों को बुलाए, यहां कितने सारे मनके हैं, यहां से शुरू करें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और नौ, नौ मनके यहां हैं, बच्चों को नौ लिखना है, उन्हें इसका अभ्यास करने को कहें, इसे कैसे दर्शाएंगे? एक वर्ग पंक्तिबद कापी ले, और बच्चों को कहें, कि वह जितने चाहे वर्गों में रंग भरे, जितना भीवे चाहें, बहुत ज्यादा नहीं, पर कुछ, इस तरह से. बच्चे इसमें धीरे धीरे रंग भरेंगे, उन्हें थोड़ा समय दे और उन्हें गिरने को कहें, एक, दो, तीन, चार, उन्हें चार लिखने को कहें, अब बच्चों को इसी तरह लिखने की जरूरत नहीं, बिल्कुल इसी तरह से नहीं, वे किसी और तरीके से भी लिख सकते हैं, वे ऐसा भी कर सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, यहां पांच लिखने को कहें, या फिर ऐसे भी कर सकते हैं, है ना, ये भी सही है, उनको गिनना है कितने वर्ग है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, उन्हें यहां छे लिखने को कहें, कभी-कभी बच्चे बार-बार एक ही रूप में बनाते हैं, उनकी रचनात्मकता को प्रोचसाहित करें, और कल्पनाक्षमता को बढ़ाने के लिए, आप विभिन स्वरूप बना सकते हैं, और बच्चों को वर्गों को गिनने को कहें, तब वे जानेंगे के चार हमेशा उर्धवाधर नहीं होता, पर उन्हें हर रंगिन स्वरूप को गिनना होगा, और वे यह बात स्पष्टता से समझेंगे, वो मजे से विभिन स्वरूप बनाएंगे, काफी आसानी से, अब आपके मन में प्रश्न होगा, क्या होगा अगर कोई बच्चे, यहां एक वर्ग करें, फिर यहां, अब हम क्या करेंगे, यह सभी साथ नहीं रखे हैं, यह अलग है, यह अलग और यह अलग, यह हम जोड सकते हैं, अब हम उन्हें गलत है ऐसा नहीं कहेंगे, उन्हें कहेंगे एक बॉर्डर बनाते हैं, वर्गों के चारो ओर एक दिब्बा वनाए कितने वर्गों में आपने रंग भरा? उन्हें इन वर्गों को गिरने को कहें आगे जाके उन्हें ये वर्ग एक साथ बनाने को कहें अब हमारे पास कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच आपने पांच वर्गों में रंग भरे इस बॉक्स के अंदर है ना बच्चे रचनात्मक होते हैं लेकिन उन्हें सीमाओं के भीतर ही रहना है इस तरह अभ्यास पश्ट होता है हमारा अगला चरण है संख्यात्मक मात्रा संबंधन या मात्रा संख्या संबंधन याने संख्यात्मक नाम और संख्यात्मक मात्रा के बीच का संबंध ये लगभग वही है जो हम पहले सीख चुके हैं लेकिन थोड़ा सा अंतर है अब मैं एक संख्या बताऊंगी और बच्चों को उसी के बाद TLM को व्यवस्तित करना होगा अब क्या आप मुझे संख्या बताऊंगे एक से नौ के बीच ठीक है साथ अब हम कुछ TLM लेते हैं इसमें से बच्चे ने मुझे साथ देने है उन्हें संख्या साथ बोर्ड पे लिखने दो फिर मुझे यहां से साथ दे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और साथ कोई इसका उच्चारण अलग करते हैं पर मैंने इसे इसी तरह सीखा है अब इतने सारे वर्ग काउंटर के समों से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ मैंने साथ वर काउंटर लिये है यह वही मात्रा है जो मैंने छात्रों को दी थी है ना? इसी प्रकार मेरे पास कुछ पीले क्यूब्स है मैं इन्हें यहां रखूंगी अब कौन सी संख्या? चार आपको चार क्यूब्स दिखाने है मैं किसी को बुला सकती हूँ या फिर एक सामुएं गतिविधी बना सकती हूँ एक, दो, तीन, चार हमें कौन सी संख्या चाहिए? जो मैंने कही वो संख्या चार है इसलिए मैंने मात्रा में चार क्यूब्स निकाले और उन्हें दिए इसी प्रकार हम यही गतिविधी एक दूसरा टीलम का उप्योग करके कर सकते हैं अब मैं ये क्लिप बच्चे को दूँगी और उसे कहूंगी कि मुझे नौ मन के दिखाए बच्चा क्या करेगा? एक, तो, तीन, चार पाँच, छे, साथ, आठ, नौ बच्चा क्लिप को यहां लगाएगा अब देखते हैं क्या ये सही है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ हमारे दोनों हाथों में दस उंगलिया हैं आईए हमें खेल खेलते हैं क्या आप तयार है? क्या आप सब तयार है? अगर हम कहें, मैं एक संख्या दूंगी आप उंगलियों से दिखाएंगे तीन बच्चे हमें तीन दिखाएंगे अगर कोई बच्चा गलत संख्या बताता है तो हम दिखाएंगे देखो, एक, दो, तीन अगर बच्चे ने हमें पांच बताए एक, दो, तीन ये दो अधिक है बराबर इन्हें नीचे रखे ये तीन है इस तरह हमें सिखाना होगा जब ये कक्षा में पढ़ाते हैं तो बच्चे आनन से सीखते हैं इसके साथ ही ना सिर्फ मौखिक रूप से कहें हम बोर्ड पे भी लिख सकते हैं सिर्फ मौखिक न कहें, क्योंकि कभी कबार बच्चे समझते हैं जब हम साथ कहते हैं, वो समझते हैं, किन्तु लिखा हुआ साथ, वो लिखाई, जो अंक हमने लिखा है, ये सिर्फ एक लिखाई है, ये संख्या, यानि संख्या साथ है, वो नहीं समझते, बिना कहें, लिखि इसे देख के बच्चे गिन के इसे लिख सकते हैं ये मुल्यांकन का एक तरीका है शिक्षक इसे असरदार रूप से इस्तमाल कर सकते हैं ये समझने के लिए कि क्या वो लिखना जानते हैं अब मैं एक संख्या दूंगी हमने ये पहले भी किया है हम इसे फिर करेंगे अब मैं कहूंगी पांच आप मुझे पांच दिखाए मुझे पांच वर काउंटर दे अब मैं क्या करूंगी मैं इनकी कापी में लिखूंगी पांच फिर बच्चे समू से पांच वर काउंटर उन्हें 5 वर काउंटर निकालने हैं 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है? उन्हें अपनी कापी में लिखने को कहें वे किसी भी तरह दर्शा सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5 उन्हें 5 में रंग भरने दे इन्होंने ठीक से लिखा और दर्शाया भी सही अगर उन्होंने यहां कुछ ज्यादा दिखाएं तब आप जानेंगे कि उन्होंने गल्ती की अब पहले मैंने 5 मौखिक कहा और फिर लिखा बच्चे पहले से ही मौखिक गिनती जानते हैं इसलिए जब मैं 5 कहूं तो वो गिनेंगे 1, 2, 3, 4, 5 अब मुल्यंकन करने के लिए एक और गतिविधी दूंगी मैं अब कुछ नहीं कहूंगी पर बच्चों को कहूंगी कि मैं बोर्ड पर एक संख्या लिखूंगी और वो मुझे बताएंगे वो मुझे पीले क्यूबस से दिखाएंगे मैं कुछ पीले क्यूबस वितरित करूंगी समुह बनाके मैं कुछ नहीं बोलूँगी मैं संख्या की गोश्णा नहीं करूंगी बच्चों को बोर्ड पर लिखा देखना है और वस्तों को रखना है खुट से आईए देखे कोई बच्चा इतने सारे क्यूब्स लेगा ये संख्या है आठ पर हम जानते हैं कि बच्चा संख्या समझ नहीं पाया वो नहीं जानता एक, तो, तीन, चार, पांच, छे बच्चे ने सोचा ये छे है मतलब हमें उनसे लिखवाना होगा एक से नौ तक अभी भी बच्चा इसे ठीक से नहीं समझा इसलिए बिना बच्चे को डाटे या धमकाए हमें उनसे बार-बार लिखवाना होगा बोड पर बड़े अक्षरों में लिखे या मानचित्र बनाए और उन्हें इसे रोज देखने दे लिखने का अभ्यास करवाएं उन्हें धैर्य पूर्वक सुधारें कहें देखो ये संख्या आठ है आपको आठ पीले क्यूब्स रखने हैं क्या आप कर सकते हैं? अब बच्चा करेगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ क्या ये सही उत्तर है? जी हाँ, बहुत अच्छे इस तरीके से सिखाना है अब ये ठोस चरण है याने, देखे अमूर्थ चरण तो खतम हो गई अब ये है निरुपनात्मक चरण अमूर्थ चरण संख्या आठ को लिखना सार है बच्चों को आठ वर्ग बनाने का अफसर दे आठ वर्ग और फिर उनमें रंग भरने दे अब संख्या मात्रा संबंधन या संख्याओं और मात्राओं के बीच के संबंध और इसकी विधियों पर चरण करेंगे मैं बोर्ड पर संख्या लिखूंगी या इसकी गोशना करूंगी बच्चों को ठीक मात्रा में वस्तुए उठानी होगी बोर्ड पर लिखी संख्या के संबंधित आए देखते हैं ये कैसा करेंगे क्या आप मुझे एक संख्या देंगे पांच ठीक है मतलब मुझे बोर्ड पर पांच वर काउंटर लगाने होंगे मैंने नहीं गिने कितने मेरे पास काफी है ये ठीक है मैं हर एक को एक एक करके यहां लगाऊंगी मेरी मदद करो और बताओ कहा रुखना है ठीक है ठीक है एक दो तीन चार पांच इतने बस है है ना ये सही है ठीक है बहुत अच्छे अब कभी कबार शिक्षक छटवा लगाने की कोशिश करेंगे और बच्चे कहेंगे नहीं नहीं काफी है पांच हो चुके उन्हें इसका अवसर दें बच्चे बहुत खुश होंगे कि टीचर गलती करने वाली थी और उन्होंने उन्हें सही किया अब हमने पांच वर काउंटर को रखकर पांच को दर्शाया है है ना अब क्या होता है जब हम बिना बताय ही संख्या को बोर्ड पर लिखते हैं क्या छात्र संख्या को पहचान सकते हैं जो हमने बोर्ड पे लिखा है क्या वो इस संख्या से परिचित है हम इससे जान पाएंगे अब मैं इसकी गोशना नहीं करूंगी मैं सीधे ही बोर्ड पे लिखूंगी मैं किसी बच्चे को यहां बुलाँगी इन में सी कुछ वर्ड काउंटर नहीं दूंगी अब देखते हैं कि क्या वो इसे ठीक से लगा पाते हैं अन्य बच्चे भी गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ क्या ये सही है? हाँ, बिल्कुल सही यदि बच्चा संख्या 9 से परिशित न हो तो उत्तर गलत होता लगाए गए वर्ड काउंटर की मात्रा अलग होती है ना? ये गलती होती इस तरह जब शिक्षक इन वर्ड काउंटर को बोर्ड पे लगाते हैं और बच्चों को इस गतिविधी में शामिल करते हैं तब अभ्यास पहतर होता है यहां एक पहलू पर ध्यान देना होगा एक ही बोर्ड पर जब विभिन उधारण दिये जाते हैं बच्चे ब्रह्मित होकर सबको इकठा गिनेंगे इसलिए हमें इन्हें अलग करना होगा उन्हें बताना होगा कि ये दोनों समुह अलग है और फिर उनकी अलग-अलग गिन्ती करें फिर वो ब्रह्मित नहीं होंगे जब गिन्ती करेंगे सीधी गिंती और उल्टी गिंती आएए देखते हैं इसे कैसे सिखाएंगे हमने पहले ही सीधी गिंती देखी है क्रमा नुसार संख्या पाठ करना सीधी गिंती माना जाता है लेकिन हमें याद रखना होगा जब हम कई सारे वर्क काउंटर लेते हैं जब हम एक यहां रखे, जब हम दो कहते हैं, इसका मतलब हमने एक और इसके पास रखा है जब हम तीन कहते हैं, तो हमने एक और रखा, एक और रखा तो चार बनेंगे अर्थात एक संख्या और उसके आगे आने वाली संख्या के बीच का अंतर एक है जब हम एक और रखते हैं, तो हमें अगली संख्या मिलती है एक, उससे एक अधिक होता है दो, एक अधिक होता है तीन, और एक होता है चार, और एक होता है पांच एक और बनाता है छे, इसे इस तरीके से समझा सकते हैं आईए देखें बच्चे इसे अपनी वर्ग पंक्ति बद्ध कापी में कैसे लिखें। हम एक वर्ग से शुरू करेंगे, इसमें रंग भरने को कहें, इसके अलावा उन्हें संख्या लिखने को कहें, ये एक है। कितने हैं? एक। अब हमारे पास एक है, एक और वर्ग निकालेंगे। हमारे पास क्या है? एक दो। लिखें दो। एक था और अब है दो। इसी प्रकार इसे बढ़ाएं, अब और एक वर्ग बनाएं। दो थे, अब हमारे पास तीन वर्ग है, लिखें तीन। अब हमारे पास तीन है, अब और एक वर्ग बनाएं। अब बना चार। अब इन्हें इसी प्रकार करने को कहें। और आपको पता चलेगा कि क्या बच्चा एक से नौ तक लिखना जानता है। अगर संकल्पना को स्पष्ट रूप से समझे है, तो इसका विशलेशन किया जा सकता है। ये इसी स्वरूप को करते रहें और नौ तक जारी रखें। फिर रुखना होगा क्योंकि हम दस तक नहीं पहुँचें। हम दस को अभ्यावेदन चरण में नहीं दर्शाते, पर ध्यान दे, भले ही बच्चे केवल नौ तक सीखे हैं, अभी वो सिर्फ एक से नौ तक लिखना सीखे हैं, मौखिक रूप से वे आगे की संख्याएं भी जानते हैं, जो बच्चे रुची दिखाते हैं, और जो बच एक से नौ अच्छे से जानते हैं, इनका उप्योग करके उन्हें दस, ग्यारा, बारा दिखाएं, एक बार वे स्थानिक मुल्यों की संकलपना समझें, तो आप आगे बढ़ सकते हैं, इनकी मदद से वे गिन सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंधरा और सोला, वे मौखिक गिन्ती कर सकते हैं, आप ये कर सकते हैं, मौखिक गिन्ती में कुछ भी गलत नहीं, पर अभी वे संख्याओं को लिखना नहीं जानते, स्थानिक मुल्यों की संकलपना सीखने पर सिखा सकते हैं, अब सीधी गिन्ती के बारे में देखा, अब उल्टी गिन्ती, याने क्या होगा जब हम 9 में से 1 गटाते हैं, अगर हम 8 में से 1 गटाते हैं, ये समझना बच्चों के लिए आसा नहीं होता मौखिक रूप में, क्योंकि अभी तक हमने केवल सीधी गिन्ती सेखी हैं, अधिक गति विदियों से वे अच्छी तरह समझेंगे तो आएए हम फिर से कुछ और TLM का प्रयोग करके इसे सीखते हैं अब हमारे पास इतने सारे हैं कितने सारे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ है ना क्या होगा अगर मैं साथ में से एक घटाऊं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे हमारे लिए शिक्षकों के लिए साथ में से एक घटा कर छे हम आसानी से बता सकते हैं पर बच्चों के लिए ये कठिन है, है ना? इसलिए हमें उन्हें परियाब समय देना होगा गिनने के लिए और उत्तर देने के लिए उनके लिए ये एक नई संकल्पना है अब हमारे पास छे बचे यदि इस में से एक घटाएं एक, दो, तीन, चार, पांच पहले हमारे पास कितने थे? साथ फिर कितने बचे थे? वे शायद छे भूल गए ठीक है, शायद वो भूल गए हम उन्हें बताएंगे साथ में से एक घटा कर छे बचे अब एक और घटाने पर पांच बचे अब एक और घटाने पर क्या होगा? एक, दो, तीन, चार चार है, है ना? अगर एक और घटाएं एक, दो, तीन एक और घटाएं दो, एक और घटा कर एक ही बचा, है ना? बहुत अच्छे अब मैं ये भी निकालूंगी अब क्या हुआ? अब यहां कुछ भी नहीं यह खाली है, है ना? ये भी एक अंख है इसका भी नाम है खाली मात्रा को शून्य कहा जाता है कुछ भी नहीं का अर्थ है संख्या शून्य है ये कहकर हम अगली कृती की तरफ जाते हैं इसी प्रकार ये संकल्पना गाने के माध्यम से भी सिखा सकते हैं पेड़ पर कई पक्षी बैठे थे अगर एक उड़ जाता है तो कितने बचे? ऐसे गाने गाकर उल्टी गिंती की संकल्पना सिखाई जा सकती है धीरे धीरे वो उल्टी गिंती की संकल्पना समझ जाएंगे उन्हें संकल्पना इन वस्तुओं का उप्योग करके भी सिखाई जा सकती है यहां कितनी वस्तुएं हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छे इन में से केवल चार लेते हैं एक हटाने पर तीन, एक हटाने पर दो एक और हटाने पर एक ही बचता है और अगर मैं इसे भी हटा दूँ तो कुछ भी नहीं है इसका मतलब क्या? कुछ भी नहीं का अर्थ है शून्य इसे बार-बार पूछे ताकि ठोस प्रकार से उनके दिमाग में पंजिक्रुत हो जाए आएए संख्या माला का उप्योग करते हैं इस संख्या माला में भी हम उन्हें गिनने को कहें इस क्लिप से इस क्लिप तक इन दोनों के बीज कितने मनके हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ अब हम एक और क्लिप लेंगे और हमारे पास आठ है, है न? अगर मैं इस तरफ से गिनना शुरू करूँ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सात, आठ हमारे पास आठ है अब अगर मैं इस क्लिप को यहां रखूँ एक को हटा के कितने बचते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ अगर मैं एक और मन का हटाऊँ हमारे पास है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे यूही करते करते अब हमारे पास बस दो है एक, दो अगर एक हटाएं, तो बस एक बचा अगर मैं इसे भी हटा देती हूँ अब कितने बचे दो क्लिप के बीच कुछ भी नहीं कितने मन के बचे? शून्य मन के, खाली संख्या का मतलब शून्य तो अब हमने सीखा उल्टी गिंती करना आईए, हम इसे अभ्यावेदन विधी में करना सीखें आईए देखें, हम संख्या 9 से शुरू करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ नौ वर्ग, मैं यहां संख्या 9 लिखूंगी अब इन में से हम एक वर्ग को हटाएंगे इन में अपनी पसन के रंग भनेंगे बच्चों को अपनी पसन के रंग भनने की अनुमति दे अब अगर इन में से एक को हटाएं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और आठ हमारे पास आठ वर्ग है तो अब हम आठ वर्ग बनाएंगे हमने नौ में से एक को हटाया तो हमारे पास आठ वर्ग बचे उन्हें इसमें भी रंग भनने को कहे किसी अलग रंग में बच्चों को ऐसी गतिविधी बहुत पसंद होती है कभी-कभी वे इसे पूरे दिन कर सकते है कोई बात ने अब इन में से हमें एक और वर्ग हटाना है यहां से या वहां से तो अब कितने बचे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और साथ अब हम इस प्रकार से इन्हें यहां बनाएंगे अब इस और से बनाते हैं आसान करने के लिए साथ वर्ग बनाए उन्हें गिनने को कहे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और साथ अगर इस में से एक और हटाए अब कितने बचते हैं? हम उत्तर नहीं बताएंगे बच्चों को खुच से गिनने दो और कहने दो छे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे अगर एक और हटाएं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच उन्हें पाँच वर्ग बनाने को कहे मैं यहाँ पाँच लिखूंगे एक और हटाने पर एक, दो, तीन, और चार हम यहाँ चार वर्ग बनाएंगे और यहाँ चार लिखेंगे एक और हटाने पर एक, दो, तीन यहां तीन वर्ग बनाए तीन वर्ग लिखूंगी और दर्शाओंगी कि यहां तीन है एक और हटाने पर हमारे पास दो बचे यहां दो लिखे एक और हटाने पर अब हमारे पास बस एक वर्ग बचा अब क्या होगा जब मैं आखरी वर्ग हटाऊंगी? अब क्या बचेगा? कुछ भी नहीं हमें शून्य कैसे लिखना है? इस तरह से शून्य आज हमने एक नया अंक यानी शून्य लिखना सीखा शून्य को एक वृत्त की तरह लिखा जाता है गोल याने की शून्य आईए गिनते हैं नौ से उल्टी गिनती करते हैं जब बच्चे उल्टी गिनती सीखते हैं इसे देखें वे धीरे धीरे गिनते हैं क्योंकि वह छे और आठ जैसे अंकों से परिचित नहीं होते इसी लिए उनका निरिक्षन करके धीरे धीरे उनसे गिनती करवानी होगी ये शून्य की संकल्पना है अगर कुछ नहीं है तो शून्य है आईए एक छोटी सी गती विधी करते हैं मैं इसमें कुछ वर्काउंटर लोगी मैं उन्हें इसमें रखूंगी किसी एक बच्चे को यहां आने को कहूंगी और पूछूंगी कि इसमें कितने काउंटर है ठीक है? एक बच्चा आएगा और देखकर एक, दो, तीन, तीन वर्ग काउंटर है, ठीक है, बहुत बढ़िया अब मैं यहाँ इसमें कुछ रखूंगी उन्हें कहूंगी अपनी आखे बन करे और पूछूंगी इसमें कितने है एक और बच्चे को बुला कर उसे आग बन करने को कहूंगी मैं आपके हाथ में कुछ रखूंगी यहाँ क्या है, कुछ भी नहीं मैं उसे पूछूंगी, यहाँ कितने वर्ग है बच्चा कहेगा, यहाँ तो कुछ नहीं तो आपको बच्चों से शून्य कहलवाना होगा यहाँ शून्य है इस प्रकार खेल विधी द्वारा आपको उन्हें शून्य अर्थात कुछ नहीं की संकल्पना बार-बार सिखानी होगी कुछ नहोने पर उसे शून्य कहते हैं अब जब हम शून्य कहते हैं तो वे उसकी कल्पना कर पाएंगे और उसे लिख पाएंगे आगे की गिंती की संकल्पना मतलब एक क्रम में गिनना बच्चों के लिए मुश्किल नहीं है क्योंकि वे पहले से सीख चुके हैं पर उन्हें उल्टी गिंती समझने में देरी हो सकती है और सीखने में मुश्किल हो सकती है ये उनके लिए आसान नहीं होगा यहां हमारे पास 9 काउंटर है जो बोर्ड पे चिपके है आईए इन्हें गिनते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 कितने काउंटर है? 9, है ना? अब मैं यहां से 1 ले लूँगी कितने बचे है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अब 8 बचे मैं यहां 8 लिखूंगी ठीक है? मैं अब इस में से एक और हटाऊंगी क्या आप मुझे बता सकते हैं यहां कितने है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 सही है? अगर मैं एक और ले लूँँ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 अगर एक और हटाऊं अब कितने? 1, 2, 3, 4, 5 हमारे पास 5 है है न? अगर एक और हटाऊं 4 4 में से एक हटाऊं तो 3 एक और हटाऊं तो 2 अगर दो में से एक हटाऊं अब एक बचा हमारे पास शुरुवात में कितने थे? हमारे पास 9 थे जब एक एक कर इनको हटाया अब बस एक बचा है अगर मैं इस एक को हटा दूँ तो यहां कुछ भी नहीं है यह खाली है अब इसे हम क्या कहेंगे? शून्य शून्य इस तरह लिखते हैं जब कुछ नहीं होता तो शून्य होता है क्या हम 9 से उल्टी गिंती करेंगे? हमने यहां पहले से ही लिखा है 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 और शून्य ठीक है? अब बच्चे समझ चुके है संख्याओं की संकल्पना को कुछ हद तक उन्हें दी गई मात्रा के अनुसार वे संख्या लिखना सीख चुके है यदि हम एक संख्या लिखते हैं तो वे जानते हैं के संख्या के संबन में एक मात्रा कैसे लिखनी है? इसके बाद अगला चरण वेकलपिक गिंती, वे पहले ही गिंती सीख चुके है, skip counting और number patterns, ये सारी गतिविधिया अमूर्त चरण का मुख्य हिस्सा है, हाला कि बच्चे कक्षा में इन गतिविधियों को आनन से कर लेते हैं, उधारन के लिए मैं पहले लिखूंगी और फिर सिखाने के तरीके हम देखेंगे, अब मैं संख्याओं को श्रुंखला में लिखूंगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ और नौ, यहाँ skip counting का मतलब है, मैं एक को गिनूंगी, और दो को नहीं, और फिर तीन, एक, तीन, फिर चार को छोड़कर पाँच लिखूंगी, मैं छे को छोड़कर साथ लिखूंगी, आठ को छोड़कर नौ लिखूंगी, एक, तीन, पाँच, साथ, नौ, इसे skip counting कहते हैं, इसे दिखाने के क्या तरीके हैं, हम इस गति विधी के लिए संख्या माला लेंगे, अब संख्या माला का उप्योग करके संख्याओं की गणना करने की विधी पर नजर डालते हैं, हमारे पास ये सारी संख्याएं हैं, ये सारे मन के हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, हमें दस नहीं चाहिए, केवल नौ लेते हैं, अब मैं एक के बाद एक क्लिप लगाऊंगी, फिर, दो के बाद मैं एक और क्लिप लगाऊंगी, एक, इसके बाद मैं दो नहीं कहूंगी, तीन, अब चार ना कहके, पाँच, अब छे नहीं कहूंगी, इन में थोड़ी जगा बनाते मैं 6 नहीं कहूंगी अब 7 के बाद क्लिप लगाऊंगी अब 8 ना कहके 9 के बाद क्लिप लगाते हैं 1, 3, 4 नहीं 5 6 नहीं है 7 अब 8 नहीं है तो 9 हम जाते हैं यहां से यहां यहां से यहां, यहां से यहां और यहां से यहां जो बुस्तिका में लिखा जाता है उसे इस तरह प्रस्तुत करते है तो बच्चों को स्वरूप की स्पष्ट तस्वीर मिलती है आसान होता है इसे हम skip counting कहते हैं पहले और तीसरे वर्क जैसे कम वर्क के चात्र संख्या परिवर्तन के लिए skip counting सीखते हैं वे इसे सीखते हैं बाद में आगे के चर्णों में वे इन दोनों संख्याओं के बीच के अंतर को बढ़ाते हैं जैसे जैसे वे बड़ी संख्याएं सीखते हैं स्वरूप अलग-अलग होता रहता है तर्क इसके पीछे का तर्क, तर्क और लॉजिक वे धीरे-धीरे सीखेंगे इस पधती से पहली और दूसरी कक्षा के बच्चों को पढ़ाते हैं हम दैनिक जीवन में इन संख्याओं का उप्योग कैसे करेंगे? क्या ये एक उचित सवाल है? निश्चित रूप से नहीं, है न? अगर कोई फोन कॉल आता है, तो हमें फोन नंबर बताने के लिए नंबर चाहिए इसी तरह, जब हम बच्चों के साथ चलते हैं, तो हमें हर जगर बोर्ड दिखते हैं हम घर के पते देख सकते हैं, पते पर घर का नंबर होता है, हर घर का अपना नंबर होता है बच्चों को हम संख्या पढ़ने को कहें, इस घर की संख्या क्या है? क्या आपने इसे स्कूल में सीखा है? मुझे बताओ, एक, दो, चार, यहां लिखा है यहां माता पिता भी बच्चे की मदद कर सकते हैं और गल्ती करने पर सुधारे बच्चे जहां भी जाते हैं उन्हें अंक मिलते ही है आपके पास पैसो के नोट होंगे जब घर पर मा या पिता पैसे गिनते हैं वे बच्चों को सिखा सकते हैं ये पाँच की नोट है, पाँच यहां लिखा है, दो शुन्य यहां लिखा है, शुन्य कहां लिखा है, अगर वे बीस नहीं जानते, तो वे इसे दो और शुन्य की रूप में पढ़ेंगे, दैनिक जीवन में संख्याओं का उप्योग ऐसे करते हैं, फोन कॉल के दोरान भी, मान लीजिए मैं किसी को कॉल करना चाहती हूँ, अगर आप जल्दी में नहीं, या आपात काली इन स्थिती में नहीं है, तो बच्चे को फोन दे, और नमबर डायल करने के लिए कहें, चार, पाँच, वे इन संख्याओं को ढूंडेंगे, वे धीरे संख्याओं ढूंडेंगे और उन्हें दबाएंगे, इसी तरह संख्या और मात्रा के बीच का संबंध, संख्या और मात्रा के बीच का संबंध क्या है, या मात्रा और संख्या के बीच का, इस तरीके से सिखाया जा सकता है, या फिर कक्षा में कृति के माध्यम से, उधारन के लिए मैंने कुछ वस्तुएं लाई जैसे कि कुछ पैंसिल मैं इन्हें बच्चे को देकर गिनने को कहूंगी कितने हैं वो गिनेगा एक, दो, तीन, चार और कहेगा चार मतलब वो मातरा के अनुसार एक संख्या बताएगा इसी तरह मानो आज किसी का जन्दिन है बच्चा अपनी मा से कहेगा कि कुछ चॉकलेट बाटने है तो वे दे मा पूछती है कक्षा में कितने बच्चे हैं क्या आपने पूछा पंधरा बच्चे हैं बच्चे को चॉकलेट दे और गिनने को कहें एक दो गिनने के बच्चा अपने साथ पंधरा चॉकलेट ले जाता है यह संख्या मातरा संबंधन है या संख्या और मातरा के बीच संबंध बन जाता है इस तरह विभिन्न गति विध्योग का उपयोग करके आप उन्हें संकलपना सिखा सकते हैं आगे की गिन्ती और उल्टी गिन्ती के लिए किन गति विध्योग या खेलने के तरीकों का इस्तमाल किया जा सकता है बच्चे लंगडी खेलते हैं यह किसका उधारण है? आगे की गिंती का वे लगातार गिंती करते हैं और खेलते हैं वे नियमेत रूप से इसे खेल कर बहतर सीखेंगे वे लुडो, साप और सीड़ी भी खेलते हैं साप और सीधी के खेल में संख्या लिखी होती है एक, दो, तीन, चार उन्हें गिनना है और सीधियों पे आगे बढ़ना है आगे की गिन्ती इसमें से भी वो सीख सकते है एक और गतिविधी सीधियों के साथ है अगर आपके घर या स्कूल में सीधियां है तो उन पर चौक से अंक लिखे जितनी भी सीधियां एक, दो, तीन उतने लिखे फिर चड़े और दिखाए चड़के बच्चों को दिखाए कि यह पहला कदम है और यह दूसरा है चड़के सिखाए फिर जब आप पांचवे पर हो तो वो कहेंगे पांच और अप उल्टे क्रम में कदम रखे पांच से एक कदम कम चार चार से एक कदम कम तीन और इसी तरह आप पहली सीधि पे रुख जाएंगे और नीचे उतरने पर कुछ नहीं है यह मन्जिल है यह शून्य है हम शून्य की संकल्पना को खेल के इन तरीकों से सिखा सकते है इनी तरीकों से पहले, दूसरे, तीसरे, आदी के संकल्पना जो क्रमिक संक्याएं हैं इन्हें भी सिखा सकते हैं और इनका अभ्यास कर सकते हैं हम पहले से ही उन संभावित गल्तियों पर चर्चा कर चुके हैं, जो बच्चे कर सकते हैं, कुछ संख्याओं को धीरे धीरे लिखना सीखेंगे, और कुछ लिखी गई संख्याओं को पढ़ने और याद करने में थोड़ा आधिक समय लेंगे, ऐसी चीजों का नियमित रूप से अभ्यास करना होगा, पाठ्य पुस्तक और एक अच्छा समर्थन देने के लिए टीलम का उप्योग करें, यहां संख्या लेखन, संख्याओं को आगे और उल्टे क्रम में लिखना, शून्य की संकल्पना और इन सभी को टीलम का उप्योग करके कक्षा में कैसे पढ़ाया जा सकता है, यह हमने सीखा, इन में से इन में सभी करें